हलो, वल्कम तो दिस वीजियो, आज़र पढ़ने वाले हैं मुगल सम्राथ अक्वर के बारे में, इससे पहले हमने बावर और हिमायों के बारे में पढ़ा था, तो आज हम पढ़ेंगे सम्राथ अक्वर के बारे में, अक्वर के बच्पन का नाम जलाल था और उसका राज्या विशेग 14 फरवरी 1556 को पंचाब के कलानोर नामकस्थान पर हुआ था, अक्वर का शिप्चक अब्दुल लतीफ इरानी बहुत बड़ा विद्वान था, और वह जलालुदीन मुहम्मद अक्वर बादसाही गाजी की उपादी से राज जिंगासन पर पैठा था, बैरंखा चुकि सिया मता लंबी थी 1556 से 560 इस्वी तक अक्वर का संड़क्षक रा, वह भदक्स खा का निवाशी था और उसे प्यार से खानी बावा कहा जाता था, पानिपत की दूसरी लडाई 5 नावंबर 556 स्वी को अक्वर और हेवों के बीच में हुई थी और इस युद में अक्वर विजई हुए था, फिर 31 जनवरी 561 को मक्का की तिर्थियात्रा के दौरान पाटक नामक स्थान पर मुबारक खा नामक युवक ने बैरम खा की हत्या कर दी, वही बैरम खा जोकी अक्वर के सांड़क्षक रहे थे, मई 1562 में अक्वर ने हरम दल से अपने को पोड़न तर मुक्त कर लिया, अक्वर के बीच 18 जून 1576 में होता है और मिवार के शाशक महराना प्रताब अक्वर के बीच हुए इस युद में अक्वर विजई होता है, और इस युद में मुगल सेना का नितित्व मानजी एवं आसफ खाने किया था, और इसमें अक्वर का श्रीनापती मानजी था, हल्दी गाटी के युद के समय कुम्भल गड़ महराना प्रताब की राजधाने थी, और राना की ओर से इस युद में हाकिम खास सुर के नितित्व में एक अफगान फॉजे टुकरी एवं भीलो की एक छोटी सी सेना ने भाग लिया था, महराना प्रताब की मृत्यों 19 जन्वरी 1597 इस्वी में एक सक्त धनुष के प्रतंचा चढ़ाते समय अंदुरुनी चोट लग जाने के कारण हो गई, हल्दी गाटी युद के बाद महराना प्रताब ने डुंगरपुर के निकट चावर में नई राजधानी बनाई, महराना प्रताब के घोरे का नाम चेतक एवं हाथी का नाम राम प्रशाद था और बात करें अकवर की तो अकवर ने दीने लाही धर्म का स्थापन की थी और अकवर दीने लाही धर्म का प्रधान पुरोहित था, दीने लाही धर्म श्विकार करने वाला प्रधम एवं अंतिम हिंदो शाशक राजा बिरवल था और महेश दास नामक रामभन को राजा बिरवल की पदवी दी गई थी जो हमेशा अकवर के साथ रहता था, बिरवल अकवर का प्रिये मंत्री था, अकवर ने जैन धर्म के जैनाचार हरी विजय शूरी को जगत कुरू की उपाधी प्रधान की, अकवर ने शाही दर्वार में एक अनुस्ठान के रूप में सुर्यों पाष्णा शुरू करवाई और राजर्श प्राप्ति की, अकवर ने जैन धर्म के जैनाचार हरी विजय शूरी को जगत कुरू की उपाधी प्रधान की थी, अकवर ने शाही दर्वार में एक अनुस्ठान के रूप में सुर्यों पाष्णा शुरू करवाई, राजर्श प्राप्ति की जगती प्रणाली अकवर के शाशनकाल में प्रशलित थी, अकवर के राजा दिवान राजा टोडर मर्ग ने 1580 वी में 10 साल बंदोबस्थ विवस्था लागू की थी, इसमें 10 साल के लिए भूमी राजश्व को फिक्स किया जाता था, इसके अलावा, अकवर के दर्वार के प्रशिद संगितकार तानसेन थे, गुजरात वीजय के दोरान अकवर शर प्रथम पुर्तगालियों से मिला और यहीं उसने सर प्रथम शमुद्र को देखा था, अकवर के दर्वार के प्रशिद चित्रकार थे, अब्दुल समद, दसवंत एवं बसावन, अकवर के दर्वार के प्रशिद चित्रकार थे, अकवर के शाशन काल के प्रमुख कायक थे, तानसेन बाज बाहदूर, बापा राम दास, बैजुवावरा, अकवर के शाशन प्रनाली की प्रमुख विशेस्था मनसबदारी प्रथा थी अकवर के समकालीन संथ थे शेख शलीम चिस्ती अकवर के मृत्यों 16 अक्टूबर 1605 इस भी में हो जाती है और इसे आगरा के निकटिल सिगंदराबाद में अकवर को दफनाया जाता है अस्थापत्यकला के शेकर में अकवर की मृत्यों कृतियां को देखे तो दिल्ली में हिमायू का मकवरा, आगरे का लाल किला, फतेपुर शेकरी में शाही महल, दिवाने खास, पंच महल, बुलंद दर्वाजा, जोधा भाई का महल, इबादद खाना, इलाहाबाद का किला और लाहर का किला ये सारे जो भी आर्किटेक्टर हैं, वो सब अकवर के द्वारा बनवाए गए थें, अकवर के दर्वार के शोभित करने वाले नौरतन थें, अबुल फजल, फैजी, तामसीन, बिरवल, टोडरमल, राजा मानसीन, अब्दुलरहीम, खाने खाना, फकीर, फजियुदीन, प्याजा, उसके अलावा, अबुल फजल का बरा भाई फैजी, अकवर के दर्वार के राजकवी के पत पर आसीन था, अबुल फजल ने अकवर नामा ग्रंथ की, रचना की, और या दीने इलाही धर्म का मुख्य पुरोहीद था, संगीत सम्राट तान सिन का चन्द 1526 पी मे वालियन में एक ब्राह्मन परिवार में हुआ था, और उनका असली नाम रामतनो पांडे था, और उनकी प्रमुक्रतियां मिया की तोड़ी, मिया की मलहार, मिया का सारंग, दर्वारी का नहेरा दी थे, और तान सिन अकवर के दर्वार के गायक थे, संगीत अग्ये थे, महा सें अखवर के दरवार में आने से पुर्व रीवा के राजा रामजंद्र के हाँ राजश्रय में थी अखवर ने भगवान तास जो कि आमेर के राजा भार्मल के पुत्र थे को अमीर उलुम्रा की उबादी दे थी विशुप जायू के विद्रों को दबाने के दौरान बिरबल के हत्या हो गए थी 1602 में सलीम के निर्देश पर दक्षिन से आगरा की और आ रहे अबुल फजल को रास्ते में वीर शी बुंदेला नमक सर्दार ने हत्या कर दी थी मुगल समराट अकवर ने अनुवाद विभाग की अस्थापना की नकीव खां अब्दिल कादीर बदाई उन्यू शेक सुल्तान ने रामायन एवं महाभारत को फार्शी अनुवाद किया महाभारत को उर्दू में रज्म नामा पुस्तक से इसका अनुवाद किया गया है ने यारेदान इस नाम से किया हाजी ब्राहिम सरहंदी ने अथरवेद का मुल्ला शाह मुहमद ने राज तरंगनी का एवं अब्दुलरहिम्त खान खाना ने तुजू के बाबरी का दथा फैजी ने लिलावती का फार्शी में अनुवाद किया फैजी ने नलदम्यन्ति जोकी सूर्दास के द्वारा रजित है कथा का फार्शी में अनुवाद किया और उसका नाम सहली रखा भागवत पुरान का अनुवाद फार्शी में तोडरमन ने किया था अब्दुलकादीर बदायूनी ने सिंहाशन 32 का अनुवाद फार्शी में किया। जोतिश के प्रशिद ग्रंथ तजक एवं तुजुग का फार्शी में अनुवाद जहाने जफर के नाम से मुहम्मद खां गुजराती ने किया था। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। अकबर ने बिर्वल को कवी प्रिय एवं नरहरी को महापात्र की उपाधी प्रदान की। बुलंद दर्वाजा का निर्मान अकबर ने कुजरात विजय के उपलक्ष में करवाया था। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के शमय में शुरू हुई थी। अकबर ने शीरी कलम की उपाधी अब्दु समत को एवं जरी कलम की उपाधी मुहम्मद हुशैन कश्मीर को प्रदान की थी। और उस समय मुगलो की राजकिय भाषा की बात करें तो राजकिय भाषा फार्शी थी। अकबर नगारा वादियंत बजाता था। अगर हम बात करें अकबर के द्वारा किये गये कुछ महत्पुर्ण कारे की और उसके इस्वी शन की तो अकबर के द्वारा दास प्रदा का अंत 1562 इस्वी में किया जाता है। अगर के समकाले इन शाशक थी। रानी इलिजाबेट 558 से 1603 इंग्लैंड शाह अब्बास 1588 से 1629 इरान और जार इवान चतूर्थ बिसलियावित 1530 से 1584 रूस के थे तो इस प्रकार हमने आज समराट अकबर से संबन्नित कुछ महतपुन तक्त्यों को जाना और नेक्स वीडियो में अगले शाशक जहांगीर की चड़्चा करेंगे अकबर वाकई मुगल समराज है उसमें महतपुन अस्थान रखता है क्योंकि अकबर द्वारा जो भी कारे किये गए थे वो कहीं ने कहीं मुगल समराज की विस्तार देने का कारे किया गया था और मुगल समराज की जो असली नीव है वो अकबर के द्वारा ही रखी गई थी ऐसा ही दिहासकार मानते हैं इसकी हलावा अकबर काफी उदार शाशक था और इसने हिंदों और मुशलिमों को दोनों को साथ में रखने के लिए दोनों को साथ मिले कर साशन किया था जिसकी वज़े से काफी वो लोक पर ये भी हुआ था इसके अलावा अकवर अपनी राश्पोताना जो निती है इसकी कारण भी काफी चर्चा में रहा था तो इस प्रकार आज हमने अकवर के बारे में जाना है फिर अगली क्लास में जहांगीर के बारे में चर्चा होगी तिल री देए हुच अ्यूच को आजयी स्वीनिय कमें चान भारे मिन चूंक दोलाव इए प्सक्तिंट इडियु से बारे मयूण चर्चान इसक पानदेश